यदि आप भी एक कंप्यूटर यूज़र हैं और आपके भी कंप्यूटर पर कोई फोल्डर ओपन नहीं हो रहा है या फिर फोल्डर ओपन करने पर you don't have permission access this folder इस टाइप का मैसेज आ रहा है तो ये वीडियो सिर्फ आप ही के लिए है। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम pushpraj sahu है और मेरा YouTube channel education pushpraj में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे फोल्डर से संबंधित इस टाइप के प्रॉब्लम को सॉल्व करना। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। यहाँ पर देखेंगे मेरे कंप्यूटर हार्ड डिस्क ई में इंटरनल मेमोरी नाम का एक फोल्डर है और इस फोल्डर को मैं ओपन करने के लिए यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए मैसेज आ रहा है you don't currently have permission to access this folder करके। सरल शब्दों में फोल्डर नहीं खुल रहा है। तो इस फोल्डर को खोलने के लिए हम लोग करते क्या है चलिए जानते हैं। इसके लिए आप माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे, उसके बाद चले जाएंगे प्रॉपर्टीज, यहाँ से फिर चले जाएंगे सिक्योरिटी, यहाँ से फिर एडवांस्ड पे क्लिक कर लेंगे, उसके बाद चेंज, उसके बाद पुनः एडवांस्ड पे क्लिक कर लेंगे, फिर यहाँ जाएंगे फाइंड नाउ में और यहाँ पर हम लोग चुन लेंगे एवरी वन। जी हाँ, एवरी वन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद कर लेंगे ओके, उसके बाद पुनः ओके, फिर यहाँ से कर लीजिएगा अप्लाई, फिर कर देंगे ओके, फिर यहाँ से कर लेंगे ओके, पुनः ओके पे क्लिक करिएगा और एक बार रिफ्रेश कर लेंगे तो देखेंगे फोल्डर अभी भी नहीं खुल रहा है। कई कंप्यूटर में फोल्डर खुल जाता है और नहीं खुलता है तो पुनः इसके लिए थोड़ा सा और सेटिंग करते हैं। तो चलिए जानते हैं। तो इसके लिए पुनः माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे, यहाँ चले जाएंगे प्रॉपर्टीज़, यहाँ पर आ जाएंगे सिक्योरिटी और यहाँ जाएंगे एडिट। एडिट में आने के बाद यहाँ पर हम कर लेंगे ऐड और यहाँ पुनः एडवांस्ड और यहाँ से फाइंड नाउ और यहाँ पर चाहें तो एडमिनिस्ट्रेटर ऐड कर सकते हैं या चाहें तो पुनः एवरीवन ले सकते हैं। तो चलिए हम लोग पुनः एवरीवन ही ले लेते हैं, ओके कर लेंगे, उसके बाद कर लेते हैं फिर ओके और यहाँ पर कर लेंगे अलाउ पे क्लिक, फिर कर लेंगे अप्लाई। तो देखिए अभी एरर का ऑप्शन आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको कर लेंगे कैंसल, इसको कर लीजिएगा ओके और एक बार कर लेंगे रिफ्रेश। उसके बाद जैसे इस फोल्डर पे आप डबल क्लिक करते हैं तो फोल्डर ओपन हो जाता है इस प्रकार से। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिए होंगे। यदि फिर भी किसी प्रकार का कोई दिक्कत होता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपने प्रॉब्लम को टाइप कर सकते हैं। कोशिश करूंगा आपके प्रॉब्लम का जल्द से जल्द समाधान कर सकूं। साथ ही यदि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे। इसी तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।